मैसूर के शेर का सूर्यास्ट देखा, ठीपू सुल्तान का शव कैसे बरामत किया गया और उसकी पहचान कैसे की गई, क्या हुआ था उस भयानक रात को महल और श्री रंग पतना में, हम आगामी एपिसोड में से एक में चर्चा करेंगे, इस कड़ी में हम ठीपू के अंतिम स अंसकार और उसके तुरंत बाद क्या हुआ, पर प्रकाश डालेंगे। भारती एतिहास के अंकहे लमहों की एक और कड़ी के साथ इस चैनल में आपका स्वागत है। अब यह खबर फैली कि टीपू सुल्तान की हार हुई, तो अनिश्चित्ता पैदा हो गई। तब तक टीपू का शव नहीं मिला, अंग्रेजों को टीपू की मौत का यकीन नहीं था। इसलिए East India Company के सेना कमांडर इस खबर की पुष्टी करने के लिए टीपू के शव को ख अमराज के लिए काम करने वाले लोग जो जिन्दा थे वे खुल कर सामने आने से डरते थे। डेविड बियर ने महल के कुछ वफादार नौकरों की मदद से टीपू के शरीर की पहचान की, रात के करीब 10 बज रहे थे। करनलार थर वे लेसली भी रात के अंधिरे में टिम्टी माती मशाल के साथ टीपू के शव के पास पहुचे। वे लेसली को अपनी आखों पर विश्वास नहीं हुआ। उसने पुष्टी करने के लिए टीपू की धरकन और नबस की जाच की। उथल पुथल भरे महौल में टीपू के शव को पालकी में रख कर महल में ले जाया गया। पालकी आम और छोटी थी। टीपू को घुटनों के बलू उपर की ओर जुका कर पालकी में डाल दिया गया। महल दुख में डूबा हुआ था। महल के अंदर महिलाओं, रईसों, वफादार नौकरों और कुछ सैनिकों ने शरीर को घेर लिया। शरीर पर घावों को कुशलता से बांधा गया था। विशेश रूप से दाहीने कंधे पर शव को दीवान पर रखा गया था। सुबह म मेजर डेविड प्राइस जब टीपू के महल में पहुचे तो उन्हें मातम का माहौल मिला। ब्रिटिश सेना ने मृतक को उचित सम्मान दिया। अंतिम संसकार पूरे सम्मान के साथ किया गया। महल ब्रिटिश सेना के अधिकारियों और सैनिकों से भरा हुआ था। कुछ पूरे से सभी सहमत थे। अंतिम संसकार की तैयारियों की देखरेख श्री रंगपटना के प्रमुख काजी ने की टीपू के शव को मलमल में लपेट कर जनाजे में रखा गया। जनाजा एक सम्रिद ब्रकेड कपड़े से ढखा हुआ था। अओप्य सैनिकों की चार कंपन में अधिकारी, स्थानी अलोग उपस्थित थे। काजी ने पवित्र कुरान की आयतों का उच्चारन किया और इसे सभी ने दोहराया। हाला कि पूरा शहर शोक में डूबा हुआ था और ब्रिटिश सैनिकों की धमकी के बाद भी सडके निवासियों से पटी थी। जनाजा पारित होते ही स्थानी अलोग रो रहे थे और साश्टान गुप्रनाम कर रहे थे। गुमबज पहुचने पर ब्रिटिश सैनिकों ने एक सडक बनाई और जुलूस के गुजरने पर हतियार पेश किये। अंतिम संसकार की नमाज के बाद टीपू को उनके पिता के बगल में दफनाया गया। दफनाने के बाद की घटनाओं का वर्णन लेफटेनेंट रिचर बेली बारहवी रेजमेंट ने अपनी पत्रिकाओं में किया है। की बह गये। सब कुछ तूफान के भवर में बह गया। किले में गरज, बारिश और रोष्णी ने तबाही मचा दी। तूफान के प्रभाव के कारण जमीन में लंबी लकीरे बन गई। तो प्ठाने की गोली बारी की तुल्ना में गरज अधिक तीवरत थी। को सुबह हम्रित पाया गया। और उसके सहियोगियों को आगधात पहुचा। हर कोई तूफान थमने की दूआ कर रहा था। यहां तकी जिन सैने को ने तूफान और भयंकर युद्ध देखे थे, देभी प्रकृती के कहर को देखकर डर गए। सुबह तक तूफान थम गया, बात अधिक उचे हो गए, गरज और विजली बंद दो गए, और कफुले तबार्थ में से शांत दो गए। लेकिन तब आधि सब तरफ तूफे, अगर आपको यहां तूफान को सब्सक्राइब करें। भारती अितिहास के भूले हुए और अनकहे पलों के बारे में अधिक जानने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें।